Hello guys, good afternoon. हमने एक हीरो ज़ीरो ट्रेड बाय कर लिया है और तैंतालीस छः सौ का पुट बाय किया है, नौ सौ क्वान्टिटी। और अभी जो चल रहा है वो सात रुपये के आसपास चल रहा है और सात के आसपास की हमारी एवरेज है। तो यहाँ पे नौ सौ क्वान्टिटी हमने अभी बाई किया है। दो बज के बावन मिनट का टाइम हो रहा है। तो यहाँ से हमारा टारगेट जो है बीस रुपये के आसपास रहेगा, क्योंकि हमने सात रुपये तीस पैसे पे बाई किया है, तो रेट हमें ठीक मिला है। और यहाँ से थोड़ा सा हाइक की संभावना है कि बीस रुपये के आसपास ये जा सकता है। तो देखते हैं कि क्या रेट आज हमारा मिलता है, बीस रुपये आता है या नहीं आता। तो वेट कर रहे हैं, अभी मार्केट चल रहा है तैंतालीस छः सौ पच्चीस पे। और मॉर्निंग में हमने एक ऑप्शन सेलिंग भी किया था, वो अभी हम ऑटो एग्जिट हो जाएगा क्योंकि हमने ओपन कर दिया है ऑर्डर अपना। तो यहाँ पे अभी वेट कर रहे हैं बाकी ऑप्शन बाइंग के टारगेट्स का। तो तैंतालीस छः सौ पुट हमने बाई किया हुआ है और देखते हैं अभी सात रुपये पे चल रहा है, कहाँ पे ये जाता है, क्योंकि तैंतालीस छः सौ तैंतीस के आसपास चल रही है अभी मार्केट, तो हमारा रेट वहीं चल रहा है अभी। तो अभी इसमें समय लगेगा थोड़ा सा, दस से पंद्रह मिनट लगेंगे, क्योंकि आने को तो एकदम से आ भी सकता है, पर वही है कि वॉलेटाइल है नहीं इतनी आज मार्केट, तो इस वजह से यही रीजंस हैं। और लास्ट में आके थोड़ा ठंडा पड़ जाती है मार्केट, तो इसीलिए यही रीजंस हैं कि एकदम से लगता नहीं है ऊपर आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा अगर ऊपर आएगा भी। तो जो भी होगा देखते हैं, हीरो ज़ीरो ट्रेड है, हीरो बनेगा ज़ीरो बनेगा, जो भी होगा एक्सेप्टेबल रहेगा। और अभी मार्केट तैंतालीस छः सौ तीस पे चल रही है। और अभी निफ्टी देखेंगे तो निफ्टी पॉजिटिव है और bank nifty और फिन निफ्टी वगैरह नेगेटिव है। तो यहाँ से बस यही है कि एक डाउन साइड थोड़ा सा मूव आता है निफ्टी, bank nifty में, तो हमारा काम हो जाएगा, हमारा बेसिकली तैंतालीस छः सौ स्पाइक कर जाएगा। तो रेट हमने सही लिया है, सात रुपये के आसपास का हमारा बाइंग है और वहीं चल रहा है अभी। और अभी छः मिनट है तीन बजने में भी, बाकी तीन पाँच तीन दस तक लास्ट रहता है ट्रेड, वहाँ तक उम्मीद रहती है, अदरवाइज़ उसके बाद तो बिल्कुल मतलब कुछ भी उम्मीद नहीं रहेगी, अनलेस अगर मार्केट तैंतालीस छः सौ के आसपास घूम रहा हो तो। अगर तैंतालीस छः सौ के आसपास रहेगा उस टाइम मार्केट, तब भी थोड़ी उम्मीद रहेगी, तब भी हमारे एकदम से ज़ीरो नहीं होगा। लेकिन अगर मार्केट ने स्पाइक कर लिया तो यहाँ ये बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा, ज़ीरो के आसपास चला जाएगा। और अगर स्पाइक नहीं करती है तो फिर हम गेम में बने रहेंगे। तो अब ये देखना है कि तैंतालीस छः सौ के नीचे आता है मार्केट तो यहाँ पे हमें एक स्पाइक मिलेगा, तो उसी का हम वेट कर रहे हैं। बाकी साथ साथ हम और भी ट्रेड देख रहे हैं। यहाँ पे कुछ मैंने और पोजीशंस लगाई हुई हैं, जिसमें अगर आप देखेंगे कुछ और मैंने स्ट्राइक्स ऐड की हुई हैं। तैंतालीस छः सौ का कॉल हो गया, वो ऐड किया हुआ है, साथ में तैंतालीस सात सौ का कॉल और पुट दोनों ऐड किया हुआ है। तो वहाँ पे भी एक नज़र रहेगी हमारी। पुट तो तैंतालीस सात सौ का पुट तो एक उस पर्पज़ से ऐड किया है कि देखने के लिए कि कितना मिसमैच है, मतलब कि स्पॉट प्राइस और पुट के स्ट्राइक स्पॉट प्राइस और ऑप्शन प्राइस में कितना मिसमैच है, वो देखने के लिए, वो कंपेयर करने के लिए साथ में हम ऐड करते हैं, क्योंकि इससे भी हमें आइडिया मिलता है कि मार्केट किस साइड जा सकती है, मूव कर सकती है।
तो अभी हम वेट करेंगे। बाकी अभी जो है आ, सेम चल रहा है, कोई आ, किसी का भी ऐसे बोलेंगे नहीं कि पलड़ा भारी है पुट या कॉल में से किसी का नहीं है। अभी दोनों ऑप्शंस के जो प्राइसिंग देखेंगे आप तैंतालीस छः सौ, तैंतालीस छः सौ कॉल या पुट, तो उस हिसाब से सही चल रहा है, मतलब रेंज में चल रहा है। तैंतालीस छः सौ पैंतीस पे मार्केट चल रहा है और तैंतालीस छः सौ का जो कॉल है वो सैंतीस के आसपास चल रहा है। तो किसी भी मतलब कोई भी अभी हावी नहीं है एक दूसरे पे, बाकी दोनों सेम चल रहे हैं। अभी यही वेट करना है हमें कि मार्केट कहाँ जाती है। हमारा रेट अभी भी वही चल रहा है, सात रुपये तीस पैसे पे हमने बाई किया है और नौ सौ क्वान्टिटी है, तो अभी आठ रुपये पे चल रहा है, तो थोड़ा सा पॉजिटिव चल रहे हैं। बाकी ऊपर वाला जो ट्रेड है जो हमने ऑप्शन सेलिंग की है वो ऑटोमेटिकली स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। हमने ओपन कर दिया है ऑर्डर, तो रेट पे आते ही वो स्क्वायर ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो देखते हैं अब कि क्या होता है आज। और दो बज के अभी छप्पन मिनट हुए हैं। इससे पहले भी एक आध ट्रेड हमें मिल रहा था, बट थोड़ा सा हम लेट हो गए थे, पोजीशन हम बना नहीं पाए। जो तैंतालीस छः सौ कॉल आप देखेंगे, इसकी पोजीशन हम थोड़ा सा लेट हो गए थे, पंद्रह के आसपास बनानी थी, बट वो बाईस तेईस पे चला गया था, तो पोजीशन बनाने में हम लेट हो गए, इस वजह से फिर हमने उसमें हाथ नहीं डाला। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा ऑप्शन पुट साइड थोड़ा ठीक लग रहा था, तो पुट साइड पे ही हमने लिया है, क्योंकि आ, बाकी चार्ट्स वगैरह भी मैं साथ साथ देख रहा हूँ अपने लैपटॉप में, चार्ट्स भी हमारे ओपन रहते हैं, वो चीज़ भी देखते हैं। तो मेनली मैं एक मिनट और पाँच मिनट का चार्ट साथ में रखता हूँ, क्योंकि उसी से हेल्प मिलती है, एक मिनट या पाँच मिनट, क्योंकि आपको स्कैल्पिंग करनी है तो आप मोस्टली एक मिनट या पाँच मिनट ही देखोगे, पाँच मिनट भी नहीं, आप मोस्टली वैसे तो एक मिनट ही देखा जाता है, बट हम दोनों चार्ट्स जो हैं स्क्रीन पर लगा रखते हैं, साथ में हमारी जो भी एम एज वगैरह होती है, मूविंग एवरेजेस वगैरह, वो हम सेट करके रखते हैं, तो उसके बिना काम नहीं हो सकता। सिर्फ लाइक एक बोलते हैं कि जैसे कि एक आइडिया लगाने से बातचीत नहीं बैठती ट्रेडिंग में, चार्ट्स भी देखने पड़ते हैं और आपको साइकोलॉजी भी आपको पता होनी चाहिए ट्रेडिंग की, तो वो दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है साथ साथ। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। अभी छः रुपये पे चल रहा है, छः सात रुपये पे हमारे रेट पे चल रहा है, इसलिए हमें टेंशन नहीं है। और बाइंग हमने कुछ ज़्यादा एग्रेसिवली नहीं की है और ना कॉस्टली की है। हाँ, अगर नीचे आएगा तो हम कुछ और भी ऐड करेंगे, क्योंकि अभी फ़िलहाल हम वैसे दस बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट करते हैं, बट आज अगर आप देखेंगे तो हमने तिरसठ सौ के आसपास का ही इन्वेस्टमेंट की है, पैंसठ सौ के आसपास। तो अभी थोड़ा सा स्कोप हमारा और है, इन्वेस्टमेंट करेंगे अगर नीचे आएगा तो, ताकि अगर हमारी एवरेज कम होती है तो वहाँ से स्पाइक भी मारेगा तो हम डबल ले सकते हैं। तो ये पर्पस है थोड़ा एवरेज करने का, और ज़्यादा एवरेज में भी इन्वेस्ट हम नहीं करेंगे, कम करेंगे, जितना लगाया उसका आधा ही करेंगे। तो अभी देखते हैं कि अगर नीचे आएगा तो करेंगे एवरेज, ऊपर जाएगा तो इसको हम बीस के आसपास करेंगे स्क्वायर ऑफ। देखते हैं अभी क्या होता है दोनों में से। और अभी दो बज के अट्ठावन मिनट हो रहे हैं, अभी काफ़ी टाइम है देखा जाए तो, क्योंकि तीन आठ तीन दस के आसपास तक सही चलता है हिसाब किताब, उसके बाद तो फिर बिल्कुल मोमेंटम ख़त्म हो जाता है, तो वन साइडेड ही रह जाता है। जहाँ पे अगर पुट ऊपर आ गया होगा तो पुट ऊपर रहेगा, फिर कॉल आ गई होगी कॉल रहेगा, उसके बाद चांसेस कम हो जाते हैं स्पाइक करने के किसी भी साइड इधर। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। तैंतालीस छः सौ का पुट अभी चल रहा है फ़िलहाल सात रुपये सत्तर पैसे पे, और आज है bank nifty की एक्सपायरी, बुधवार वाला दिन है, तो यहाँ पे आज देखते हैं कि प्रॉफिट हमें होता ही नहीं होता। दो बज के टू फिफ्टी नाइन का टाइम हो रहा है और निफ्टी तो पॉजिटिव है निफ्टी आज, और bank nifty आज नेगेटिव है, तो दोनों अपोजिट आज ट्रेड कर रहे हैं एक दूसरे के अगेंस्ट ट्रेड चल रहा है दोनों का। और यहाँ पे देखो काफ़ी नीचे आ गया है, यहाँ से चार रुपये पे आ गया है। चलो कोई नहीं, एक 900 क्वांटिटी और हम ऐड करते हैं ताकि एवरेज हमारी कम हो जाए। बाकी यहाँ पे हमने 900 क्वांटिटी ऐड कर दी है, लेकिन ऊपर से रेट जो है चेंज हो गया था, एकदम से स्पाइक मार गया था, तो इस वजह से उस रेट पे ऐड नहीं हुआ है। ओपन पड़ा हुआ है हमारा ऑर्डर, देखो ओपन पड़ा हुआ है, और हमारे ऑप्शन सेलिंग का भी ऑर्डर ओपन ही है। तो यहाँ पे देखते हैं चार रुपये के आसपास चल रहा है अभी, हमारा जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा अभी, देखते हैं, नहीं तो हम चेंज भी कर सकते हैं, थोड़ा सा लो कर सकते हैं इसको रेट को। ये हो गया, एग्जीक्यूट हो गया है। और अभी हमारा जो है अगर आप देखेंगे, देखो एवरेज देखो पाँच पॉइंट तिरपन पे आ गया है, अठारह सौ क्वान्टिटी टोटल हो गई है। अब यहाँ से एक स्पाइक अगर इन केस हमें मिलता है, मार्केट थोड़ा सा नीचे आता है, तो एक स्पाइक की हमें ज़रूरत है। चार्ट्स देख के लग रहा है बट कंफर्म कुछ नहीं कह सकते क्योंकि काफ़ी नीचे आ चुका है और टाइम तीन बज चुके हैं। तो यहाँ पे एक स्पाइक अगर आ जाता है दस रुपये के आसपास तो यहाँ से हमारा रेट फिर वही है, एवरेज पाँच है तो डबल हो जाएगा। तो इसलिए हमने थोड़ा सा एवरेज किया है, ज़्यादा एवरेज ऐड नहीं किया है, नौ सौ क्वान्टिटी मात्र ऐड की है हमने। और तो अभी दो रुपये चालीस पैसे पे चल रहा है, दो पचास पे चल रहा है, देखते हैं अभी क्या होता है। अ, देखते हैं देखते हैं। HERO ZERO TRADE है, या तो ज़ीरो होगा अदरवाइज़ हीरो बनेगा। देखते हैं, वन इस टू वन का टारगेट हम वैसे भी लेके चलते हैं, तो अगर स्पाइक आया तो फिर ये जा सकता है, बट अब थोड़े से चांसेस कम लग रहे हैं क्योंकि मार्केट ऊपर चला गया, बट अब खोने को कुछ बचा नहीं है। एक रुपये पैंतीस पैसे पे चल रहा है तो ज़्यादा कुछ गंवाने के लिए बचा नहीं है। बट इन केस मार्केट में हो जाता है डाउनफॉल एकदम से आ जाता है तो फिर ये स्पाइक कर सकता है। वहाँ पे एटलीस्ट हम अपने अभी तो नहीं, दो तीन मिनट तक अगर ऐसे ही रहा तो फिर हम कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करने का ट्राई करेंगे। बाकी देखते हैं कि अगर स्पाइक मारेगा तो, क्योंकि हमारी प्लानिंग यही रहती है कि अगर टाइम के हिसाब से हम देख के चलते हैं टारगेट्स का, कुछ ऐसा नहीं है कि मतलब आप दस रुपये है तो दस रुपये पे सेल करना है। अगर टाइम आपका बहुत ज़्यादा हो गया, अगर आपको लग रहा है कि वहाँ नहीं आ सकता तो लेके बैठे मत रहो, वो भी गलत चीज़ है। तो टाइम के हिसाब से थोड़ा मैनेज करना चल चाहिए पोजीशन को, वो मैंडेटरी है। और क्योंकि पैसा बचाना पैसा बनाना दोनों ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर पैसा बचेगा तो हम अब पैसा बचाने पे प्रेफर करेंगे, क्योंकि काफ़ी एक रुपये के आसपास आ चुका है और तीन बज के एक मिनट हो गया है। तो देखते हैं अभी पहले कितनी देर में वो, अगर पाँच तक भी आता है तो कितनी देर में आता है, अगर जल्दी आता है तो फिर वेट करेंगे थोड़े और स्पाइक का। बाकी अभी देखते हैं, छः सौ पचपन पे चल रहा है अभी bank nifty तैंतालीस छः सौ पचपन में। तो यहाँ से पचास पॉइंट एकदम से मूव, पता नहीं, देखते हैं आज वॉलेटाइल इतनी है नहीं तो मूव डाउन साइड आएगा नहीं आएगा, अ, क्योंकि तैंतालीस छः सौ का कॉल भी बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुका है, तो चांसेस अब कम हो गए हैं।
अगर आप देखेंगे तरतालीस छः सौ का कॉल सत्तावन अट्ठावन पे चल रहा है, तो नेक टू नेक चल रहा है स्पॉट प्राइस पे के, तो यहाँ से भी पता चलता है। तो चांसेस अब थोड़े से लो लग रहे हैं मुझे ऊपर आने के। ऊपर भी आएगा तो एक दो दो तीन रुपये ऊपर आ सकता है, इससे ज़्यादा चांसेस लग नहीं रहे हैं। बाकी अभी वेट करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अभी वेट कर रहे हैं, एक देखते हैं कि हम जो सोच रहे हैं वैसा होता है या नहीं होता, वो चीज़ भी देखने वाली है। तो वही है कि अपनी आई आइज़ को ट्रेन करो बेसिकली, जब भी ट्रेड ले रहे हो चीज़ों को समझो कि कहाँ गलती हो रही है, क्या हो रहा है, क्या है, आप कैसे ट्रेड ले रहे हो, क्या चीज़ कर रहे हो, वो चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है भी, क्योंकि चार्ट्स अपनी जगह सही है, सब कुछ सही है, चार्ट्स में बहुत सारे इंडिकेटर्स आप लगा सकते हो, बट वही है कि आप कंफ्यूज हो गए जितने ज़्यादा इंडिकेटर्स लगाओगे। सिंपल रखो चार्ट्स को भी और प्राइस एक्शन देखो, और साथ में ट्रेड ले रहे हो तो थोड़ा साइकोलॉजी को भी समझो। अब यहाँ पे देखो तिरसठ छः सौ का जो कॉल है वो पचपन के आसपास चल रहा है और मार्केट भी spot price neck to neck चल रहा है, मतलब स्पॉट प्राइस के, तो इसलिए मुझे थोड़े चांसेस यहाँ से कम लग रहे हैं स्पाइक के, बट खोने के लिए कुछ ज़्यादा बचा नहीं है, इस वजह से मैं यहाँ पे एग्जिट नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे अगर मुझे दो, दो तीन रुपए का स्पाइक भी मिलेगा ऊपर, यानी कि अभी डेढ़ पे चल रहा है, एक रुपये पैंतीस पैसे पे, यहाँ पे चार साढ़े चार रुपये पे भी मिल जाएगा तो वहाँ पे मैं एग्जिट कर दूंगा। अब ये पोजीशन है, तो वो चीज़ देखनी पड़ती है, ये नहीं कि आप लेके बैठ जाओ और बिल्कुल कि नहीं भाई दस पे आएगा तभी एग्जिट करूँगा, नहीं। अगर आपको लग रहा है कि वहाँ पे अब नहीं आ सकता तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपके रेट के आसपास भी आता है एटलीस्ट आप लॉस बुक ना करो। अब चांसेस थोड़ा कम है, वही है कि रेट के आसपास भी आने के, क्योंकि जो अगर आप bank nifty तिरसठ छः सौ का कॉल पे भी मेरी नज़र है और वो साठ के आसपास जैसे चल रही है सत्तावन पे, तो ये थोड़ा प्रेशर डाल रही है पुट साइड पे, और पुट साइड का डीके लगते लगते अभी दो चार मिनट में काम हो जाएगा पुट साइड का, लग रहा है ऐसा। बाकी एक स्पाइक मिल गया तीन साढ़े तीन चार रुपये में, तो वहाँ पे हम एग्जिट कर देंगे डेफिनेटली। बाकी अभी देखते हैं कि थोड़ा स्पाइक आता है, क्योंकि अभी भी टाइम है, छः मिनट का समय है। तो ट्रेडिंग साइकोलॉजी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बिना नहीं हो पाती ट्रेडिंग, क्योंकि ट्रेडिंग कर कर के एक्सपीरियंस ले लेके आपको पता चलता है कि आप कहाँ गलतियाँ कर रहे हो, मार्केट कैसे क्या रिएक्ट कर रही है, कैसे रिएक्ट करती है, मार्केट के रिएक्शंस कैसे कैसे होते हैं, कब कब होते हैं, किस तरह के होते हैं, वो सब चीज़ें कर करके कर करके स्लो स्लो करो यार, मार्केट में बस बने रहो। पॉइंट ये है, एक साल डेढ़ साल दो साल ये मत करो कि एकदम से लेके कैपिटल अपना वाइप आउट करके एकदम से मार्केट में बाहर हो जाओ, तो फिर सीख नहीं पाओगे। मार्केट में बने रहो, स्ट्रगल करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा आएगा पैसा जाएगा, पैसा आएगा पैसा जाएगा। ओवर ट्रेडिंग मत करो, क्वांटिटी स्मॉल रखो जब तक आप खुद आपको ना पता चल जाए कि आपको डायरेक्शन पकड़नी आ गई है और टाइमली आप डायरेक्शन पकड़ सकते हो, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में टाइम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर जब एक्सपायरी होने वाली हो उस टाइम तो आपको टाइमली बाय करना बहुत ज़रूरी है।
तो वो चीज़ भी है। तो ये चीज़ें समझने वाली होती हैं, ये एक्सपीरियंस के साथ ही आपको कोई बंदा बता सकता है जिसको एक्सपीरियंस हो मार्केट का और जो ये चीज़ें पहले कर चुका हो। बहुत सालों से मैं खुद कर रहा हूँ, ये सात साल हो गए मुझे इस मार्केट में, तो एक आइडिया लग गया है कि मार्केट में क्या मतलब गलतियाँ हम पहले कर रहे थे वो हमें दोहरानी नहीं है। तो वो सारी चीज़ें हमने नोट की हुई हैं, अपने माइंड में पूरी सेट है कि हमें क्या गलतियाँ नहीं करनी, जल्दी ट्रेड नहीं लेना, बिल्कुल फोमो करके एंट्री नहीं मारनी कि हाँ दस रुपये पे आया था हमने नहीं लिया, वो पंद्रह पे है तो पंद्रह पे बाय कर लो। वो सब गलतियाँ आप लोग करते होगे डेफिनेटली, जो न्यूबीज़ होते हैं, बिगिनर्स होते हैं, वो ये चीज़ करते हैं, बट ये नहीं करनी चाहिए, ये बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। वो आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा, बस मार्केट में टिके रहना ज़रूरी है। मार्केट में टिके रहोगे तो पैसा भी बनेगा। तो मार्केट में टिके तभी रहोगे जब आप पूरा कैपिटल एक बार में नहीं लगाओगे। अगर आप एक बार में कैपिटल अपना लगा देते हो कि हाँ जी चलो जितना है मैंने लगा दिया, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आप एक एक लॉट से स्टार्ट करो, धीरे धीरे स्टार्ट करो, मार्केट को समझो, मार्केट की डीपनेस को समझो कि मार्केट क्या आपको बताना चाह रही है, क्या करती है, कैसे रिएक्ट करती है, कौन से कौन से इंस्टेंस होते हैं, अलग अलग इंस्टेंसेस होते हैं, उसको नोट करो, समझो। हाँ, क्योंकि उसी बेसिस पे आप ट्रेड वगैरह ले पाओगे। क्योंकि प्राइस एक्शन साथ साथ देखो, कुछ एम एज वगैरह का मैं यूज़ करता हूँ बेसिकली, उससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं करता। ज़्यादा कोई इंडिकेटर आपने देखा भी नहीं होगा कभी मेरे चार्ट्स वगैरह में लगा होगा। तो अभी देखते हैं, एक रुपये पे चल रहा है और यहाँ पे अभी तरतालीस छः सौ का कॉल वही है कि चौवन पे चल रहा है। तो मैंने कहा था जैसे कि उम्मीद नहीं लग रही है, बाकी अब कुछ बचा नहीं है। तरतालीस छः सौ का पुट पैंसठ पैसे पे आ चुका है, तो यहाँ से अभी हम एग्ज़िट ही करेंगे, बाकी कुछ है नहीं, कुछ खास अब बचा नहीं है। देखते हैं, बाकी वही है कि एक आध ट्रेड कोई मिलेगा तब। अगर अभी यहाँ पे तरतालीस छः सौ पचास पे चल रहा है मार्केट, अगर एकदम से ऊपर भी स्पाइक करती है तो यहाँ पे एक आध ट्रेड मिल सकता है, लेकिन मार्केट बीच में फंसी पड़ी है क्योंकि तरतालीस छः सौ पचास का कोई भी आ, होता नहीं है स्ट्राइक, तो इस वजह से मार्केट यहाँ फंसी पड़ी है। देखो हमारा ऑप्शन सेलिंग का जो है ट्रेड वो हो चुका है स्क्वायर ऑफ, और ऑप्शन बाइंग में हम फंसे पड़े हैं, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे हम देख रहे हैं एग्ज़िट करेंगे ही क्योंकि कुछ खास बचा नहीं है। अब देखो साठ पैसे से वापस वो एक रुपये पे आ चुका है, क्योंकि मार्केट वही है कि नीचे तो थोड़ी आ रही है, बट जो कॉल प्राइजेज़ हैं वो गिरने का नाम नहीं ले रहे हैं, वो बिल्कुल स्टिक है अपने रेट पे। तो इस वजह से पुट जो होगा वो धीरे धीरे डिके करेगा तरतालीस छः सौ का, और वो धीरे धीरे ज़ीरो की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे अगर हमें दो तीन रुपये पे मिलेगा, चार रुपये पे मिलेगा तो हम एग्जिट मारेंगे, बाकी कुछ ज़्यादा है नहीं हमारे पास खोने को। तो अब देखते हैं यहाँ पे तरतालीस छः सौ चालीस के आसपास चल रहा है अभी भी, एक आध मिनट और देखने वाला है बस, ज़्यादा नहीं, एक दो मिनट, क्योंकि तीन आठ तीन नौ तक क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी देखते हैं, और ऊपर जाता है मार्केट इन केस तो तरतालीस सात सौ कॉल पे नज़र रहेगी हमारी, सॉरी तरतालीस सात सौ पुट पे नज़र रहेगी। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो पुट नीचे आएगा, तो वहाँ पे हमारी थोड़ी नज़र रहेगी, क्योंकि कॉल तो अभी पैंसठ पैसे पे चल रहा है तरतालीस सात सौ का, तो इसका कोई इसमें ट्रेड लेने का कोई सेंस नहीं बनता, बिल्कुल भी नहीं।
तो देखते हैं अभी, क्योंकि मूवमेंट अब बिल्कुल कम हो जाएगी, तीन बज के आठ मिनट हो गए हैं। यहाँ पे आपकी कोई भी मूवमेंट कैच नहीं कर पाओगे। अगर बहुत मतलब रेयर रेयर होता है ऐसा कि एकदम से स्पाइक इस टाइम आए, बहुत ज़्यादा रेयर होता है। तो इसलिए तैंतालीस सौ, सात सौ कॉल पे तो बिल्कुल नज़र रखना मत कि पैंतालीस पैसे से आप डबल करने की सोचो, तीन गुना करने की सोचो, वो थोड़े चांसेस कम हो जाता है। हो जाएगा, ऐसा नहीं है, यहाँ से भी डबल हो सकता है, तीन गुना भी हो सकता है, बट वो मतलब फेवर में नहीं रहता, वो स्ट्रेटेजी फेवर में नहीं रहती हमारे, तो वो चीज़ हम नहीं करते जो हमारे थोड़ा फेवर हमें देती है, क्योंकि ये सारी चीज़ें ट्राई कर चुके हैं हम, सारी चीज़ें बहुत बार ट्राई कर चुके हैं, तो वही चीज़ है उसमें फिर जो फेवर में नहीं रहता हम उसको अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, चाहे उससे पैसा बन भी जाए, चाहे हम वहाँ लें और वो तीन गुना भी हो जाए, बट हमें नहीं लेना तो नहीं लेना, हम अपनी हैबिट्स को बिगाड़ना नहीं चाह रहे, बस ये बात है। जो हमारे रूल्स हैं उसी को फॉलो कर रहे हैं हम। आप लोग भी कुछ रूल्स बनाओ अपने, महीना एक एक वन मंथ करके फॉलो करो, कुछ रूल्स बना रहे हो, अगर लग रहा है कि वन मंथ आपने किसी रूल को अपने फॉलो किया और वो प्रॉफिटेबल हो रहे हो उससे आप, तो वेल एंड गुड है, और क्या चाहिए। टाइम लगता है यार, हर चीज़ में टाइम लगता है यार, तो वही चीज़ है। और बाकी अगर देखेंगे कि स्कूलिंग आप देखते हो कि ट्वेल्व ईयर्स लगते हैं स्कूलिंग कंप्लीट करने में, तो बारह साल आप दे रहे हो किसी चीज़ को, और यहाँ पे आप अगर एक आध दो साल दे रहे हो तो कुछ मतलब मेरे हिसाब से ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल ज़्यादा नहीं है। अगर दो चार पाँच साल में भी अगर आपको सीखने को मिल रहा है तो है वर्थ फिर उसकी। बाकी यहाँ पे ट्रेड अभी हो गया है ख़त्म, ऑलमोस्ट साठ पैसे पे चल रहा है। और यहाँ पे वही मैं कि एक स्पाइक ऊपर आएगा तो फिर तैंतालीस सात सौ का पुट देखेंगे कि क्या बिहेव करता है, उस हिसाब से हम देखेंगे कि अगर ज़्यादा हमारे रेडार में आएगा तो हम फिर बाइंग की तरफ भागेंगे, नहीं तो नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा नहीं है कि अगर मुझे लॉस हो रहा है तो मुझे रिवेंज ट्रेडिंग करनी है और अभी मेरे को लेना है, नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसे मैं बिल्कुल थिंकिंग नहीं रखता, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि पैसे को होल्ड रखना बहुत ज़रूरी है। आपके हाथ में पैसे होने चाहिए, ये नहीं कि आप उस पर सारे पैसे आपके हाथ में है तो बस लगा दो। अब मेरे अकाउंट में यहाँ पे देखो ऑप्शन सेलिंग मैंने दो सौ दस क्वान्टिटी की की हुई थी, तो मतलब कि कैपिटल है, उसके बाद भी मैं बिल्कुल भी नहीं कि मुझे गलत ट्रेडिंग करनी है, वो बिल्कुल करनी ही नहीं है, वो बिल्कुल ख़त्म कर रखा है, अपने आप पे फुल कंट्रोल है, तो आपके सामने ही है। कैपिटल होने के बाद भी हम नहीं करते ना ऑप्शन सेलिंग करूँगा अब, क्योंकि टाइम नहीं है और कोई मतलब भी नहीं है, और कोई हमारा ट्रेड जो हमारे रेडार में नहीं है, जब तक रेडार में नहीं आएगा तो अनलेस ऐसे तो फिर आप वही है कि ओवर ट्रेडिंग करते रहोगे, ऐसे तो आपको हर मिनट हर सेकंड कोई ना कोई ट्रेड दिखता रहेगा, तो उस चीज़ का कोई सेंस नहीं है। हर मिनट आपको ट्रेड दिख रहा है, फिर आप ट्रेडिंग नहीं कर रहे हो, आप गैम्बलिंग कर रहे हो, तो वो चीज़ सही नहीं है। आप ट्रेडिंग करो, एक से दो ट्रेड लो, और एक बार में एक ट्रेड चले तो वेल एंड गुड है। अगर ऑप्शन बाइंग भी कर रहे हो तो एक बार में एक ट्रेड चलाओ तो सही है। बाकी यहाँ पे देखो कुछ बचा नहीं है, सात हज़ार का लॉस हो गया है, तो यहाँ पे अब एग्जिट कर देते हैं क्योंकि कुछ है नहीं अभी भी, और ऊपर स्पाइक अब मारेगा नहीं, तो यहाँ पे हमने कर दिया एग्जिट। अच्छा, नौ सौ क्वान्टिटी करनी पड़ेगी पहले, नौ सौ क्वान्टिटी एग्जिट।
तो यहाँ पे अब दूसरा भी लॉट एग्जिट कर देते हैं। चलो यहाँ पे एग्जिट हो गया है, साढ़े सात हज़ार के आसपास का आज लॉस हुआ है, कोई बात नहीं, होता रहता है। गुड डेज़ बैड डेज़ आते रहते हैं। अभी भी मार्केट से सीख ही रहे हैं, कभी-कभी होता है, गलतियाँ भी होती हैं, मार्केट से सीखना पड़ता है। और बस सीख के आगे बढ़ो, उसको उसको लेके मत बैठ जाओ। या मार्केट में आपको लॉस होया है तो ऐसा आप, आप लोगों के साथ होता भी होगा कि आपका लॉस होता होगा, बड़ा होता होगा, वो ज़्यादातर ओवर ट्रेडिंग के चक्कर में हो जाता होगा। आपको आज दस हज़ार का लॉस हुआ, आपने उस लॉस को कवर करने के लिए गलत ट्रेड लिए एक दो, वो दस का लॉस पाइल अप हो गया, तीस तक पहुंच गया, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसे तो आप पूरी ज़िंदगी लगे रहोगे तब भी कुछ नहीं हो पाएगा। जब तक आप खुद अपनी पर्सनैलिटी को चेंज नहीं करोगे, खुद पे कंट्रोल नहीं करोगे, तब तक आप बिल्कुल ट्रेडिंग में सक्सेसफुल नहीं हो सकते, लिख के ले लो। तो यहाँ पे मार्केट तो हो गई है, बस एंड होने वाली है और ट्रेड लग नहीं रहा, अब कोई ट्रेड वगैरह आएगा। तीन बज के बारह मिनट हो गए हैं और वही है कि तरतालीस सात सौ का जो पुट है वो भी अभी चालीस पे चल रहा है, तो हमारे रेडार में तो बिल्कुल भी नहीं है, तो हम बिल्कुल भी नहीं लेंगे, लेना नहीं चाहेंगे। और बाकी आप लोगों का आज किसका क्या रहा, प्रॉफिट रहा, क्योंकि जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं एटलीस्ट उनके कमेंट तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आने चाहिए। और किसका क्या रहा कमेंट में पढ़ता हूँ सबके। बाकी जिसका जो भी आज प्रॉफिट रहा, लॉस रहा, किसने क्या लिया, हीरो ज़ीरो ट्रेड लिया नहीं लिया, तो वो चीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताना। और ये जो हीरो ज़ीरो ट्रेड होते हैं ना, कम टाइम वाले स्कैल्पिंग वाले आप लेते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए, ये सही रहते हैं, क्योंकि आप देखो मॉर्निंग में लेके बैठ जाओ, उसके बाद मोमेंट ना हो, आप वेट करते रहो पूरा दिन, आंखें गड़ाए बैठो, उसका भी कोई सेंस नहीं है। अनलेस अगर आपको डायरेक्शन पता हो, अगर आपको रिवर्सल पता है कब आना है, क्योंकि मैंने पहले भी बहुत बार रिवर्सल कैच किए हैं, आप मेरी पुरानी वीडियोस में देख सकते हो। तो रिवर्सल आपको पता है तो फिर आप किसी भी टाइम ट्रेड कर सकते हो, उसमें कोई टेंशन नहीं है। बाकी वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much guys.